Hello everyone, kids garden tutorial पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग class 6 के इंग्लिश का यूनिट 3 बी जिसकी हेडिंग है symbol of our country, तो इस चैप्टर के QuestionAnswers देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा जो है इस पोयम को समझ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए, बहुत अच्छी पोयम है ये जो हमारे देश के राष्ट्र चिन्ह के बारे में बताई गई है इसमें। तो चलिए थोड़ा सा पहले पोयम को देख लेते हैं, फिर हम लोग सारे QuestionAnswers को भी देखेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं, चलिए। Before you read, do you know every country has its own national symbol? कि क्या आपको पता है कि हर देश जो है उनका अपना कोई, अ, जो है राष्ट्र चिन्ह होता है। This symbols have great significance, और इन चिन्हों का जो है बहुत ज़्यादा महत्व होता है। They provide a distinct identity to the nations, और ये हमारे राष्ट्र की जो है एक अलग पहचान देते हैं, एक अलग जो है, अ, जगह देते हैं, है ना। Now read the poem and find out the various national symbols and monuments which give India a distinct identity. तो चलिए पोएम को पढ़ते हैं और ऐसे बहुत सारे नेशनल सिंबल्स यानी कि राष्ट्र चिन्ह और स्मारक के बारे में जानते हैं जो कि भारत को जो है एक अलग पहचान देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। The symbols of our country represent more than what we see. The Royal Bengal Tiger is a symbol that says be courageous, strong and free. यानी कि जो हमारे देश का राष्ट्र चिन्ह है वो जो है हमारे, हम जितना देखते हैं, हम जितना सोचते हैं, उससे कहीं ज्यादा जो है वो हमारे देश को रिप्रेजेंट करता है दूसरे, अ, दूसरों के सामने में, है ना। द रॉयल बंगाल टाइगर यानी कि जो बंग-, रॉयल बंगाल टाइगर है वो राष्ट्र चिन्ह है हमारा, और जो किसका प्रतीक है तो वो बतलाता है कि करेजियस यानी हमें साहसी होना चाहिए, स्ट्रांग हमें मजबूत होना चाहिए, दृढ़ संकल्पित होना चाहिए, एंड फ्री और आजाद, आ-, आजाद का प्रतीक है, ठीक है, आजादी का प्रतीक है। तो आप याद रखेंगे रॉयल बंगाल टाइगर जो है किस चीज का प्रतीक है, तो करेज, स्ट्रांग एंड फ्री, आजादी का प्रतीक है, ठीक है। Our tiranga that flies high in the sky have saffron, white and green, ठीक है। हमारा जो तिरंगा जो कि ऊंचे आसमानों में लहराता रहता है उसमें तीन कलर होते हैं, आपको पता है कौन कौन सा, सैफरॉन यानी कि केसरिया, व्हाइट मतलब सफेद और ग्रीन यानी कि हरा, तीन कलर होते हैं। उनका मतलब क्या होता है, वो क्या मैसेज देते हैं, तो message courage, peace and prosperity, ठीक है। सैफरॉन जो होता है वो करेज यानी कि साहस का जो चिन्ह है, व्हाइट शांति का प्रतीक है, एंड ग्रीन जो है हमारी समृद्धि का प्रतीक है। प्रॉस्पेरिटी का मतलब होता है समृद्धि, ठीक है। And Ashoka Chakra as wheel of duty, और बीच में जो अशोक चक्र बना हुआ रहता है, अ, तो वो जो है हमारे कर्तव्य का प्रतीक है, यानी कि उसका कहना है कि हमें रुकना नहीं है, अपने कर्तव्य को करते रहना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि the Taj Mahal a monument of love carries the ageless message for us. और जो ताजमहल है हमारा जो स्मारक है वो प्यार की, प्यार का पहचान है, प्यार की जो है चि-, अ, चिन्ह है, और वो जो है अब ये प्यार का संदेश जो है देता है कब तक, एजलेस यानी कि, अ, बहुत टाइम तक वो जो है प्यार का मैसेज देता रहेगा, वो कभी पुराना नहीं होगा, कभी एजलेस नहीं होगा, ठीक है, उसकी उम्र कभी खत्म नहीं होगी। Never we should forget and neglect that the ones who are near and dear to us. और जो है ये हमें ये भी बताता है कि हमें जो है उन लोगों को नहीं भूलना चाहिए, उन लोगों को अनदेखा नहीं करना चाहिए जो हमारे नियर यानी कि जो हमारे करीबी है और हमारे प्यारे भी है, ठीक है। The Statue of Unity of Sardar Patel spread the message to one and all, united we extend, united we stand, divide we reduce, divide we fall. तो जो स्टेचू ऑफ यूनिटी है सरदार पटेल की, यहाँ आप देख सकते हैं यही है सरदार पटेल की स्टेचू ऑफ यूनिटी, ठीक है। तो ये क्या संदेश देती है, तो ये जो है संदेश देती है सभी लोगों को कि यूनाइटेड वी एक्सटेंड यानी एकता में हमें जो है विस्तार है, यानी हम अगर एक रहेंगे, एकत्रित रहेंगे तो हम विस्तार करेंगे, हम बढ़ेंगे। यूनाइटेड वी स्टैंड और एकता में ही शक्ति है। और divided we reduce, divided we fall, लेकिन अगर हम विभाजित हो जाते हैं या फिर हम बढ़ जाते हैं तो फिर हम क्या होगा, हमारा पतन होना शुरू हो जाएगा और हमारा जो है विस्तार नहीं होगा, बल्कि और क्या हो जाएंगे, हम रिड्यूस यानी घटने लगेंगे, ठीक है। तो हमें क्या रहना है, यूनाइट रहना है, इसलिए क्योंकि एकता में ही शक्ति है। नेक्स्ट है हमारा कि the symbol of our country spread the best of who we are, land of Buddha and Mahavira enlighten both near and far. तो जो हमारे देश का जो सिंबल है, जो चिन्ह है, वो जो है आ, फैलाता है कि हम क्या है, वो रिप्रेजेंट करता है, वो आ, बताता है दूसरे लोगों के सामने कि spread the best of who we are, कि हम लोग कौन है, हम लोग के अंदर क्या खूबी है, इस चीज को वो बताता है हमारा जो राष्ट्र चिन्ह है, ठीक है। Land of Buddha and Mahavira, Mahavir और बुद्ध की जो भूमि है वो क्या करती है, वो जो है लोगों को जागृत करने का काम करती है, जगाने का काम करती है, बोथ नियर एंड फार, नजदीक के लोगों को भी और दूर के लोगों को भी। तो ये थी हमारी पोयम। अब चलिए हम लोग इसके QuestionAnswers को देख लेते हैं। यहाँ पे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका फिल इन द ब्लैंक्स है, तो यहाँ पे आवर तिरंगा, उसके बाद आपको यहाँ से देख करके इसको भर लेना है, ठीक है। आवर तिरंगा के बाद that flies high in the sky have saffron white and green, ये पूरा पोएम मतलब जो है स्टांजा यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। ये पूरा यहाँ पे फिल हो जाएगा। नेक्स्ट है कि द स्टैचू ऑफ यूनिटी, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि स्टेचू ऑफ यूनिटी कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो ये पूरा स्टांजा वहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो I think कि आप कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा जो QuestionAnswer है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ QuestionAnswers दिए हुए हैं जिसके सोल्यूशन हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, What do the colours of Tiranga symbolize, यानी कि जो तिरंगा में जो कलर होते हैं वो किस चीज का प्रतीक है। तो अभी मैंने पोएम में बताया कि तिरंगा हैव थ्री कलर्स, तिरंगा में तीन रंग होते हैं, सैफरन व्हाइट एंड ग्रीन, केसरिया, सफेद और हरा। And its colour symbolize courage, peace and prosperity, और इसका जो कलर है ये जो किस चीज का प्रतीक है? करेज मतलब साहस का, शांति का और समृद्धि का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, does the Statue of Unity give any message? क्या स्टेचू ऑफ यूनिटी कोई संदेश देती है? व्हाट इज इट? तो वो क्या है, कौन सा संदेश है? तो yes, the Statue of Unity of Sardar Patel spreads the message to one and all, united we extend, united we stand, divide we reduce, divide we fall. यानी कि जो स्टेचू ऑफ यूनिटी है वो हमें आ, एक रहने का संदेश देती है कि एकता में ही शक्ति है, अगर हम बटेंगे तो हम घटेंगे, ठीक है, और जितना हम यूनाइट रहेंगे उतना ही हम विस्तार होगा हमारा, उतना ही हम बढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि what message do the symbols of our country give? तो हमारे जो देश का जो चिन्ह है वो हमें क्या मैसेज देता है? तो आंसर हो जाएगा the symbol of our country give message to be courageous, strong and free, कि हमें साहसी होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए और आज़ादी का भी ये प्रतीक है, आज़ादी का संदेश हमें देता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो उससे पहले जो है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में जो है बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि इसके बाद जब नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड होगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए तो आई होप कि आप ऐसा कर लेंगे। एंड हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which two saints have enlightened the world, कि कौन से वो दो संत थे जिन्होंने देश को, सॉरी देश नहीं, संसार को जगाने का काम किया है, ठीक है। तो Buddha and Mahavira were two saints have enlightened the world. तो वो दो संत कौन कौन थे? बुद्धा और महावीर, यानी बुद्ध और महावीर वो दो संत थे जिन्होंने सॉरी देश बार बार आ रहा है, आ, पूरे विश्व को जगाने का काम किया है, जागृत किया है लोगों को, ठीक है। तो चलिए आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक बटन को हिट किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, और चैनल जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.